Computer proficiency certification test. दोस्तों आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो CPCT का 1st April 2017 shift first का पेपर है। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल abhigyan AMCE पर। मैं आपका दोस्त अभिनन्दन gour, जहां सभी कंप्यूटर के वीडियो अपलोड होते चले जा रहे हैं। दोस्तों जैसे ही आप कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं, ये बहुत एक ज़रूरी है कि जैसे कंप्यूटर स्टार्ट करें तो जैसे कि रिसाइकल बिन में मेरे कोई काम की चीज़ देखता हूँ, यदि काम की चीज़ नहीं है तो मैं राइट क्लिक करके उसको इम्प्टी रिसाइकल बिन कर दूंगा। फिर इसके बाद में कुछ कमांडें हैं दोस्तों जो आपके कंप्यूटर को फास्ट बनाती हैं। मैं इसका वीडियो बना चुका हूं और कई बार वीडियो में बता चुका हूं, लेकिन फिर भी नए यूजर्स के लिए विंडो के साथ में आर और T R double E tree, पहले ट्री कमांड चलानी है। जैसे ही ये कंप्लीट होती है ट्री कमांड हमारी, फिर उसके बाद में हमको विंडो के साथ में आर प्रेस करनी है और फिर यहाँ पर टेम्प चलानी है, टेम्प कमांड चलानी है। टेम्प कमांड चलाने के बाद में फिर दोस्तों ये दो ये हैं, इसको कंट्रोल प्लस ए करके शिफ्ट के साथ में डिलीट कर देना है। फिर इसके बाद में विंडो के साथ में आर दबानी है और यहाँ प्रीफेच जो कमांड होती है उसको चलानी है। फिर कंट्रोल के साथ में ए और शिफ्ट के साथ में डिलीट कर देना है, तो पूरी फाइल डिलीट हो जाएगी। फिर विंडो के साथ में आर, शिफ्ट के साथ में परसेंट और टेम्प परसेंट और टेम्प, फिर इसके बाद में कंट्रोल ए शिफ्ट के साथ प्ले डिलीट। दोस्तों ये मैं डेली करता हूँ, लेकिन डेली वीडियो में नहीं बता पाता हूँ, बीच बीच में कभी कभी बता देता हूँ। तो ये ज़रूर करें, कंप्यूटर की स्पीड आपकी बढ़ेगी। और आपके कंप्यूटर में हो सकता है आपने को नहीं पता हो तो आपके इसमें कंप्यूटर में पाँच पाँच छः छः दस दस जी बी तक, एक कंप्यूटर में मैंने सारी फाइलों को हटा के अट्ठाईस जी बी का डाटा इंक्रीज़ किया था उसके लैपटॉप से, स्टूडेंट के लैपटॉप से अट्ठाईस जी बी, मतलब टेम्प्रेरी फाइल थी, रिसाइकल बिन भरा हुआ था, प्रीफेच, सब पूरी कंप्लीट फाइल को हटाकर अट्ठाईस जी बी डाटा को मैंने हटाया था। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहला आता अन्य अवयवों के साथ माइक्रो प्रोसेसर जिस आधार से जुड़ा होता है उसे खालिस्तान भी कहा जाता है, मदरबोर्ड। मदरबोर्ड जो होता है दोस्तों, मदरबोर्ड से अन्य अवयवों के साथ मदरबोर्ड जुड़ा होता है। माइक्रो प्रोसेसर जिस आधार से जुड़ा होता है उसे हम मदरबोर्ड कहा जाता है। दोस्तों अब जैसे कि आप switch board, motherboard, platform, platform interface card, ये सभी दोस्तों वीडियो हमने हमारे YouTube चैनल जो पेपर है one line question and one line answer सभी पेपरों में अपलोड कर रखा है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। अगला नंबर पर आता है हमारा निम्नलिखित में से किसमें डेटा और निर्देश होते हैं जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट द्वारा वर्तमान स्थिति में उपयोग किए जाते हैं उसे रजिस्टर कहते हैं। रजिस्टर जो हमारे होते हैं वो सीपीयू के द्वारा वर्तमान स्थिति में उपयोग किए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी अनुक्रमिक एक्सेस मेमोरी है? तो मैग्नेटिक टेप। मैग्नेटिक टेप जो होती है वो अनुक्रमिक एक्सेस मेमोरी है, क्योंकि हार्ड डिस्क, सीडी और डिजिटल वीडियो डिस्क ये अलग है और इससे अलग है हमारी मैग्नेटिक टेप। इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के संबंध में पीडीए का पूर्ण रूप क्या होता है? Personal digital assistant. Personal digital assistant PDA का फुल नेम होता है। वैसे दोस्तों हमने फुल नेम का शॉर्टकट की का पूरे वीडियो बना रखे हैं, आप YouTube चैनल पे जाके जाके देख सकते हैं। भारत में सी डेक द्वारा डिजाइन और विकसित सुपर कंप्यूटरों की एक श्रृंखला निम्नलिखित में से कौन सी है? तो दोस्तों परम, परम जो है हमारी सी डेक कंप्यूटर डिजाइन द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर की एक श्रृंखला हमारी परम है। निम्नलिखित में से क्या CRT cathode ray tube display द्वारा डेटा के विजुअल प्रदर्शन के लिए प्रयोग किया जाता है, उसे इलेक्ट्रॉनिक गन कहा जाता है। इलेक्ट्रॉन गन जो होता है सीआरटी डिस्प्ले द्वारा डेटा के विजुअल प्रदर्शन में प्रयोग किया जाता है। निर्दिष्ट कीजिए निम्नलिखित में से सही या गलत। एक प्रिंटर या तो इंपैक्ट हो सकता है या नॉन इंपैक्ट। यस दोस्तों, या तो इंपैक्ट हो सकता है या नॉन इंपैक्ट प्रिंटर हो सकता है। डॉट मैट्रिक प्रिंटर में अलग अलग सीट्स की अपेक्षा सतत पेपर का प्रयोग किया जाता है। यस दोस्तों, डॉट मैट्रिक प्रिंटर जो होता है, जो कि बैंकों में यूज होता है, उसमें क्या होता है हमारा सतत लगत लगातार कंटिन्यूस पेपर का प्रयोग किया जाता है। एक प्लॉटर स्याही पेन का उपयोग करके उच्च गुणवत्ता वाले ग्राफिक्स या आरेखण उत्पन्न कर सकता है। यस दोस्तों, और केड डिजाइन में भी इसका बहुत उपयोग होता है, तो ये प्लॉटर कहलाता है। तो यहाँ तीनों ही सही है दोस्तों। निम्नलिखित समूह का मिलान करिए। अब देखिए दोस्तों, ये जो था प्लॉटर, प्लॉटर क्या करता है? प्लॉटर केवल कई रिकॉर्ड कर सकता है, केवल एक बार डेटा को रिकॉर्ड कर सकता है, आउटपुट डिवाइस है। प्लॉटर क्या है दोस्तों? आउटपुट डिवाइस है। Digital video disc read only memory, ये दोस्तों होता है हमारा केवल पढ़ा जा सकता है और लिखा नहीं, केवल पढ़ा जा सकता है और लिखा नहीं। डिजिटल वीडियो डिस्क या digital versatile disk random access memory क्या होता है दोस्तों हमारी, केवल एक बार डेटा का रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन री डिजिटल वीडियो डिस्क या डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क रीराइटेबल जो होता है डेटा को कई बार रिकॉर्ड कर सकते हैं और डेटा को मिटा भी सकते हैं दोस्तों। प्रोग्रामिंग भाषाओं के संबंध में फोर्ट्रान का पूर्ण रूप क्या होता है? Formula translation. फोर्ट्रान का जो फुल नेम होता है वो क्या होता है दोस्तों? Formula translation. एंटीवायरस एक खालिस्तान सॉफ्टवेयर है, एंटीवायरस एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है दोस्तों, एंटीवायरस एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। निम्नलिखित में से कौन डेटा, कौन सा डेटा को कॉलम और रो में व्यवस्थित करने के लिए प्रयोग किया जाता है और उपयोगकर्ताओं को डेटा विश्लेषण के लिए फॉर्मूला का उपयोग करने की अनुमति देता है, उसे इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट कहा जाता है। उसे इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट कहा जाता है, जो डेटा को कॉलम और रो में व्यवस्थित करने के लिए उपयोग करता है और उपयोगकर्ताओं को डेटा विश्लेषण के लिए फॉर्मूला का प्रयोग करके उसकी अनुमति देता है, उसे इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट कहा जाता है, एक्सेल कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर है? तो Adobe Acrobat Reader, Adobe Acrobat Reader जो है हमारा दोस्तों फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर होता है। यदि कंप्यूटर में 512 एमबी और एक जीबी की क्षमता के दो चिप रैम है तो कंप्यूटर की कुल मेमोरी कितनी होगी? पंद्रह छत्तीस एमबी, क्योंकि ये दोस्तों जो है एक जीबी के अंदर ये जुड़ जाएगा तो पंद्रह छत्तीस एमबी होगा, क्योंकि एक हज़ार चौबीस ये होता है, एक हज़ार चौबीस के अंदर बारह एक बारह बारह चौबीस बारह तिया छत्तीस और पंद्रह की क्षमता कुल मेमोरी पंद्रह छत्तीस एमबी होगी। निम्नलिखित में से कौन सा <clears throat> 128 किलोबाइट के बराबर है? तो बी दो दो की घात बीस बिट जो होता है वो हमारा एक सौ अट्ठाईस किलोबाइट के बराबर होता है। मेनू ऑप्शन या की स्ट्रोक कॉम्बिनेशन के माध्यम से एक कंप्यूटर को रीबूट करने की प्रक्रिया खालिस्तान कहा जाता है। वार्म बूट। वार्म बूट क्या होता है हमारा? की स्ट्रोक कॉम्बिनेशन के माध्यम से कंप्यूटर की रीबूट करने की प्रक्रिया खालिस्तान कहा वार्म बूट कहा जाता है। BIOS basic input output system program को स्थायी रूप से खालिस्तान में संग्रहित किया जाता है रोम चिप के अंदर। Basic input output system bio BIOS program को स्थायी रूप से ROM read only memory chip में संग्रहित किया जाता है। सीपीसी पर्सनल कंप्यूटर की बूट प्रक्रिया के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम को मेमोरी में लोड करता है? बूट स्ट्रेप लोडर कहा जाता है। पीसी की बूट प्रक्रिया के दौरान निम्नलिखित में से कौन एक कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम की मेमोरी में लोड करता है उसे बूट स्ट्रेप लोडर कहा जाता है। सर्च प्रोग्राम एंड फाइल्स या रन विकल्प के माध्यम से सीएमडी कमांड निष्पादित करने से लॉन्च खालिस्तान लॉन्च होता है। Windows command processor, Windows command processor जो होता है सर्च प्रोग्राम एंड फाइल या रन विकल्प के माध्यम से सीएमडी कमांड निष्पादित करने में विंडोज कमांड प्रोसेसर लॉन्च होता है। निर्दिष्ट कीजिए कथन सही या गलत। हाइबरनेट शटडाउन विकल्प स्लिप विकल्प की तुलना से कम पावर का उपयोग करता है। यस दोस्तों, हाइबरनेट शटडाउन जो होता है उस विकल्प जो स्लिप विकल्प की तुलना में कम पावर का उपयोग करता है। जब आप लैपटॉप का लीड बंद करते हैं या उसका पावर बटन दबाते हैं तो बहुत से लैपटॉप स्लिप मोड में चले जाते हैं, सही दोस्तों, लेकिन ज़्यादा देर तक दबाते हैं तो बंद होता है, बाकी यदि एक प्रेस कर देते हैं तो वो स्लिप मोड में चला जाता है। IP internet protocol version 4 address की लंबाई खालिस्तान बिट है, जबकि इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 6 एड्रेस की लंबाई बिट्स है। I B I P four I B I P V four बत्तीस बिट तक की लंबाई होती है और I P V six address की लंबाई 128 तक बिट्स तक होती है। मेलवेयर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? मेलवेयर एक सौम्य बिगिनिंग सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्टवेयर है।
ये दोस्तों सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम है जो हर कम, हर वीडियो में आ जाती है। तो मेलवेयर एक सौम्य बिगनिंग सॉफ्टवेयर है। मेलवेयर एक दुर्भावपूर्ण मेलवेयर सॉफ्टवेयर है। उपयोगकर्ताओं के ज्ञान के बिना मेलवेयर कंप्यूटर के संसाधनों को नुकसान पहुंचाता है, सही है। मालवेयर प्रभावित सिस्टम से महत्वपूर्ण जानकारी चोरी कर सकता है, ये भी सही है। निम्नलिखित में से कौन सा पहली नजर में एक उपयोगी सॉफ्टवेयर प्रतीत होता है और कंप्यूटर से इंस्टॉल होने के बाद उसे नुकसान पहुंचाता है, उसे ट्रोजन हॉर्स कहते हैं। ट्रोजन जो होता है एंटी ट्रोजन वायरस, वो हमारी पहली नज़र में उपयोग सॉफ्टवेयर प्रतीत होता है और कंप्यूटर में इंस्टॉल होने के बाद उसे नुकसान पहुंचाता है, उसे ट्रोजन हॉर्स कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा उपयोगकर्ता के ज्ञान के बिना उसकी जानकारी एकत्रित करता है और पीछे से किसी और को यह जानकारी संचारित करता है, उसे स्पाईवेयर कहते हैं। स्पाईवेयर उपयोगकर्ता के ज्ञान के बिना उसकी जानकारी एकत्रित करता है और पीछे से किसी और को यह जानकारी संचारित करता है, उसे स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी संदेश की एनकोडिंग प्रक्रिया है जिसका केवल अधिकृत पार्टियां ही उपयोग कर सकती हैं, उसे इनक्रिप्शन कहा जाता है। इनक्रिप्शन एनकोडिंग प्रक्रिया केवल अधिकृत पार्टियों ही उपयोग कर सकती हैं, उसे इनक्रिप्शन कहा जाता है। इनक्रिप्टेड या एनकोडेड संदेश को खालिस्तान रूप में भी जाना जाता है, सिपर टेक्स्ट। इनक्रिप्टेड या एनकोडेड संदेश को सिपर टेक्स्ट के रूप में भी जाना जाता है। निर्दिष्ट कीजिए निम्नलिखित कथन सही या गलत है। विंडोज में डिफॉल्ट सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन डायरेक्टरी को बदला नहीं जा सकता। यस दोस्तों, विंडोज में डिफॉल्ट डायरेक्टरी इंस्टॉलेशन डायरेक्टरी को बदला नहीं जा सकता। एक प्रबल पासवर्ड में केवल अक्षर संख्या वर्ण होते होने चाहिए। गलत दोस्तों, दोनों ही गलत हैं, क्योंकि इसमें अक्षर, नंबर, न्यूमेरिकल, सिंबल सभी कुछ हो सकते हैं। फाइल प्रबंधन के संबंध में एच पी एफ एस का पूर्ण रूप क्या होता है? High performance file system. High performance file system H P F S का फुल नेम होता है। Basic FAT file allocation table file system में एक फाइल या डायरेक्टरी नाम का एक्सटेंशन तीन वर्ड तक हो सकता है। <clears throat> ये कई बार आ चुका है दोस्तों। Basic FAT file allocation table file system में एक फाइल या डायरेक्टरी नाम का एक्सटेंशन तीन वर्ड तक हो सकता है। <clears throat> Basic file allocation table file system में निम्नलिखित में से कौन सा विशेष वर्ण वर्ड एक फाइल या डायरेक्टरी नाम में उपयोग किया जा सकता है, उसे एंड पर्सन कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन disk operating system DOS command का उपयोग करके एक से अधिक फाइल या संपूर्ण डायरेक्टरी को डायरेक्टरी ट्री को एक डायरेक्टरी से दूसरे में कॉपी करने के लिए एक्स कॉपी का उपयोग किया जाता है। एक डायरेक्टरी से दूसरी डायरेक्टरी में संपूर्ण ट्री को कॉपी करने की कॉपी करने के लिए एक्स कॉपी का उपयोग किया जाता है। सूची बनाइए जिप। जिप फ़ाइल क्या होती है? आर्काइव। आर्काइव फ़ाइल को जिप फ़ाइल कहा जाता है। पीडीएफ फ़ाइल होती है portable document format. PDF file होती है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट और H F T H F T होती है फ़ाइल सिस्टम। निर्दिष्ट कीजिए सही या कथन, गलत कथन। एक फ़ाइल को तीन बार से अधिक कॉपी नहीं किया जा सकता। गलत दोस्तों, एक एक फ़ाइल को ये तीन बार से अधिक कॉपी किया जा सकता है। कॉपी और मूव कमांड का उपयोग एकांतर रूप से किया जा सकता है क्योंकि वे समान कार्य करते हैं। गलत है दोस्तों, अलग अलग काम करते हैं। मूव हटाता है और कॉपी एक ही चीज को दूसरी जगह <clears throat> उपयोग करने के लिए हमारे को परमिशन देता। <clears throat> सॉरी दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एमएस वर्ड का एक वेब एप्लीकेशन नहीं है? डॉक्यूमेंट का निर्माण, लोगों की एक बड़ी संख्या के लिए व्यक्तिगत पात्रों का निर्माण, computer aided design. Computer aided design हमारा वर्ड एमएस वर्ड का वेब एप्लीकेशन नहीं है। वेब पेजों का निर्माण, वेब पेजों का भी निर्माण वर्ड में किया जाता है। एमएस वर्ड की निम्नलिखित विशेषताओं में कौन सा एक सुनिश्चित करने के लिए उपयोग किया जा सकता है कि वाइंडिंग टेक्स्ट को स्पष्ट अवकाश नहीं करती, उसे गटर मार्जिन कहा जाता है। उसे गटर मार्जिन कहा जाता है। मतलब जो कौन सी सुनिश्चित के लिए उपयोग किया जा सकता है, वाइंडिंग टेक्स्ट और स्पष्ट अवक्रियुस नहीं करता है, उसे गटर मार्जिन कहा जाता है। मतलब दोस्तों जैसे कि ये जगह है, अब ये इतनी जगह आपको ये मार्जिन छोड़िए, लेकिन मार्जिन से थोड़ी और मार्जिन छोड़िए जो लेफ्ट और टॉप में ही छोड़ी जाती है, उसे गटर मार्जिन कहा जाता है। एमएस वर्ड में 18 पॉइंटर पॉइंट आकार किसके समतुल्य होता है? वन हाफ फोर इंच के। 18 पॉइंट्स फॉन्ट आकार वन हाफ फोर इंच के समतुल्य होता है। निम्नलिखित में से कौन सा स्वचालित रूप से उस शब्द को अगली पंक्ति की शुरुआत में ले जाता है जो लाइन पर फिट होने के लिए बहुत लंबा होता है, उसे वर्ड रैप कहते हैं। वर्ड रैप क्या होता है? स्वचालित रूप से शब्द को अगली पंक्ति में शुरुआत में ले जाता है जो लाइन पर फिट होने के लिए बहुत लंबा होता है, उसे वर्ड रैप वर्ड रैप कहा जाता है। पैराग्राफ की शुरुआत में एक बड़ा कैपिटल अक्षर बनाने के लिए निम्नलिखित में से एमएस वर्ड की कौन सी विशेषता का उपयोग किया जाता है? ड्रॉप कैप। दोस्तों ड्रॉप कैप का उपयोग शब्द लाइन पैराग्राफ अक्षर के पहले का वर्ड को बाय डिफॉल्ट तीन लाइन तक और मैक्सिमम दस लाइन तक बढ़ाने के लिए एमएस वर्ड में ड्रॉप कैप का उपयोग किया जाता है। दोस्तों इसके पूरी तरीके से उदाहरण हमने हमारे YouTube चैनल abhigyanamce पर बना रखे हैं, आप एक बार जाकर जरूर देखें और वीडियो यदि अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस सी कॉपी करने के काम आती है, कंट्रोल प्लस एक्स कट करने के काम आती है, कंट्रोल प्लस वी पेस्ट करने के काम में आती है। दोस्तों ये शॉर्टकट की का भी वीडियो हमने बना रखा है, ए से लेके जेड तक की शॉर्टकट की एक एक दो दो तीन तीन चार चार बार जितने उपयोग है सभी को अच्छी तरीके से बता रखा है, आप इसको भी जाके YouTube चैनल पे देख सकते हैं abhigyanamce पर। एम एस एक्सेल के एक वर्कबुक में कम से कम खाली स्थान वर्कशीट होनी चाहिए दोस्तों, कम से कम एक वर्कशीट होनी चाहिए। एमएस एक्सेल के एमएस एक्सेल के अंदर कम से कम एक वर्कशीट होनी चाहिए। बाय डिफॉल्ट कितनी होती दोस्तों? बाय डिफॉल्ट तीन होती। देखिए बाय डिफॉल्ट तीन आई है, राइट क्लिक करके आप इसको डिलीट करिए, इसको डिलीट कर दिया आपने, इसको डिलीट कर दी और इसको डिलीट करने जाएंगे तो पूरी सीट ही हट जाएगी। तो कम से कम एक सीट जरूर होनी चाहिए एमएस वर्ड के अंदर। अगले नंबर पर आता है हमारा एमएस एक्सेल के वर्कशीट में टेक्स्ट का डिफॉल्ट और ऊर्ध्वाधर संरेखण वर्टिकल अलाइनमेंट खालिस्तान होता है बॉटम। एमएस एक्सेल में वर्कशीट में टेक्स्ट का डिफॉल्ट ऊर्ध्वाधर संरेखण वर्टिकल अलाइनमेंट बॉटम होता है। चाइनीज सेल सीमा के निचले दाएं कोने में एक छोटा काला वर्ग किस रूप में जाना जाता है? तो फिल हैंडल, फिल हैंडल के रूप में जाना जाता है। फिल हैंडल के रूप में निचले दाएं कोने पर एक छोटा सा काला वर्ग के रूप में, काले फिल हैंडल के रूप में जाना जाता है, जो कि एक्सेल में होता है। निम्नलिखित में से एक्सेल की कौन सी विशेषता संख्याओं के एक को तीव्र से ज्ञात करने की सुविधा प्रदान करता है, उसे ऑटोसम कहा जाता है। जो होता है हमारा संख्याओं के योग को तीव्र तीव्रता से ज्ञात करने की सुविधा प्रदान करता है, उसे ऑटोसम कहा जाता है। एक्सेल में एक्सेल से एक व्यंजक equal twenty eight slash seven minus two घात थ्री है, जो उसका मान क्या होगा तो माइनस फोर, क्योंकि ये जो माइनस टू है तो ये दो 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 दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ ये हो जाएगा और सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस से ये कट जाएगा तो हमारा माइनस फोर इसका आंसर आ जाएगा। मान दोस्तों इसका प्लस भी आंसर है, इसमें माइनस दिया हुआ है। एमएस एक्सेल के एक सेल व्यंजक इक्वल एट स्लैश ए का मान होगा खालिस्तान name hashtag name slash hashtag name होगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों इसमें कुछ वैल्यू ही नहीं है। मान लीजिए cell A one, A two, A three और ए फोर में क्रम से बारह, तेरह, बी और चौदह लिखा है, तो एक्सेल व्यंजक equal count A one colon A four का मान क्या होगा? थ्री होगा, क्योंकि दोस्तों ये शब्द को काउंट करता है, मतलब एक, दो और तीन। बी में जो है वो शब्दों को काउंट नहीं करता, संख्याओं को काउंट करेगा। त्रुटि मान स्लैश डिवीजन स्लैश जीरो दर्शाता है। ऑपरेशन का भाजक उस सेल को संदर्भित करता है जिसमें या तो जीरो या रिक्त है, मतलब या तो जीरो दिया हुआ या फिर रिक्त स्थान है। निम्न में से कौन सा एक वैध आईपी एड्रेस नहीं है? IP address internet protocol address नहीं है, उसे क्लास पी, क्लास पी कहा जाता है। क्लास ए है, क्लास बी है, क्लास सी है, क्लास डी भी है प्राइवेट, लेकिन क्लास पी जो है आईपी एड्रेस नहीं है। डाउनलोडिंग एक प्रक्रिया है जिसमें डेटा रिमोट, मतलब डेटा रिमोट कंप्यूटर से लोकल कंप्यूटर में ट्रांसफर किया जाता है। डाउनलोडिंग एक प्रक्रिया है जिसमें डेटा कंप्यूटर रिमोट कंप्यूटर से लोकल कंप्यूटर में ट्रांसफर किया जाता है। निम्नलिखित नेटवर्क टोपोलॉजी में से किसमें प्रत्येक नोड एक केंद्रीय नोड पर जुड़ा होता है उसे स्टार कहा जाता है। स्टार टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड एक केंद्रीय नोड से जुड़ा होता है। गूगल खोज क्वेरी सन उन वेब पेजों को खोज करेगा जिसमें खालिस्तान सम्मिलित है। सन से शुरू होने वाली कोई भी शब्द, सन से शुरू होने वाला कोई भी शब्द को सर्च करेगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब सर्वर के पते को संदर्भित करता है जिस पर वेबसाइट को की होस्टिंग की जाती है उसे URL uniform resource uniform resource locator कहा जाता है। फेसबुक, फेसबुक क्या है दोस्तों? सोशल नेटवर्किंग साइट है। ट्विटर क्या है? ट्विटर माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है। और फ्लिपकार्ट क्या है? ई कॉमर्स साइट है दोस्तों। तो हमारे यहाँ 52 कंप्यूटर के क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं दोस्तों। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों हमारे सभी वीडियो हमारे YouTube चैनल abhigyanamce पर उपलब्ध, abhigyanamce पर उपलब्ध हैं, जहां पर आप कंप्यूटर से रिलेटेड सभी वीडियो को देख सकते हैं एक साथ। जैसे जनवरी का पेपर हो, 2020 का फर्स्ट शिफ्ट का हो, 19 का पेपर हो, ये दोस्तों पेपर है, पेज मेकर डला हुआ है, और फिर सर्टिफिकेट बनाना, टैक्स इनवॉइस, ये सभी चीज़ के वीडियो हमारे how to make thumbnail कैसे बनाते हैं, शिफ्ट फर्स्ट मार्च का है। फिर इसके बाद में मैजिक फोटो एडिटर कैसे यूज़ करते हैं, एग्जाम CPCT old पेपर हो गया, how to simple GST कैसे बनाते हैं, CPCT Exam हो गया, महत्वपूर्ण फुल फॉर्म हो गया, महत्वपूर्ण फुल फॉर्म पार्ट टू है, पार्ट फॉर्म है, free all facility every student के लिए एग्जाम है, ऑल एग्जाम। फिर इसके बाद में ए टू जेड शॉर्टकट की है दोस्तों, इसको भी काफ़ी लोगों ने अच्छा देखा हुआ है। और फिर इसके अंदर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से related A to Z shortcut keys हैं, फिर सिंपल फॉर्मूलाज यूज हुए हैं, दोनों typing Hindi English, H lookup, V lookup, Excel view, A to Z. तो दोस्तों ये सभी चीज़ के data A to Z, Excel, Word, मतलब यहाँ पर हमने वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट सभी के वीडियो बना रखे हैं दोस्तों। यदि आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल पे एक बार जाएं, जरूर देखें, और वीडियो यदि अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। यहाँ से प्ले लिस्ट पे चले जाएं, प्ले लिस्ट पे आपको क्या एक फ़ायदा मिलेगा जिससे आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। जैसे ए टू जेड और शॉर्टकट, ऑल शॉर्टकट की हैं, इसको आप हमने नए में खोल दिया है, आप राइट क्लिक करके ओपन न्यू कर सकते हैं, इसको ओपन न्यू कर सकते हैं, इसको ओपन न्यू कर सकते हैं, फिर इसको ओपन न्यू कर सकते हैं। फिर इसके बाद में ऑल वर्ड दिया हुआ है, फिर इसके बाद में ऑल वर्ड वर्ड पेड देने के बाद में आप देखिए जाके ऑल माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल ट्यूटोरियल्स दिए हुए हैं हमने यहाँ पर। और कमिंग सून के अंदर और काफ़ी सारे वीडियो आने वाले हैं। टाइपिंग के वीडियो हमने बना रखे हैं, स्वच्छ भारत वाले बना रखे हैं, जो हमारा कार्यक्रम चलता था फुल स्क्रीन के वीडियो बना रखे हैं दोस्तों। ये सभी वीडियो हमारे YouTube चैनल पे। फिर इसके बाद में आता है हमारा power point, P M S paint, power point और टाइपिंग कंप्लीट। तो ये सभी देखिए यहाँ पर हम चला के दिखाते हैं आपको।